Team India पर ICC ने लगाया जुर्माना, हार के बाद Team India को लगा एक और झटका। अब आप सोच रहे होंगे कि इंडिया ने ऐसी कोई गलती तो करी नहीं, फिर आखिर ICC ने उन पर जुर्माना क्यों लगा दिया है। आपको बता दें कि Team India से एक भारी भूल हो गई है, या यूं कहें कि एक बहुत बड़ी गलती हो गई है Team India से। आपको बता दें कि जब कल साउथ अफ्रीका और इंडिया के बीच में टेस्ट मुकाबला खेला जा रहा था, जब इंडिया की बॉलिंग चल रही थी तो इंडिया ने दो ओवर कम डाले थे, जिसके चलते ICC ने 10% मैच फीस का जुर्माना लगाया है Team India पर। उसी के साथ साथ wtc के दो Points भी काटे हैं। इसका मतलब ये हुआ कि इंडिया को भारी नुकसान झेलना पड़ा। फाइन तो उन पर लगा ही लगा, साथ ही साथ wtc के दो Points भी Team India को गंवाने पड़े हैं। आपको बता दें कि ICC के नियम के मुताबिक जब भी कोई टीम तय समय में निश्चित ओवर नहीं डाल पाती है तो वो स्लो ओवर रेट के ऑफेंस में माना जाता है और ऐसी सूरत में टीम पर जुर्माना लगाया जाता है। और यही Team India के साथ भी हुआ। Team India को यहाँ पर डबल डबल नुकसान हो गया, एक तो उनके Points भी काटे गए और साथ साथ wtc के Points में नंबर एक से Team India नंबर पाँच पे खिसक गई। बहुत ही ज़्यादा शर्मनाक हार का सामना करना पड़ा Team India को। आपको बता दें जब कल मुकाबला खेला जा रहा था और इंडिया की जब बल्लेबाजी चल रही थी तो बहुत ही बेशर्मी वाला परफॉर्मेंस किया था Team India ने। सिर्फ विराट कोहली ने रन बनाए और थोड़े बहुत शुभमन गिल ने पच्चीस छब्बीस रन बनाए, उसके बाद कोई खिलाड़ी चला ही नहीं Team India का। श्रेयस अय्यर, rohit sharma, यशस्वी जायसवाल, यहाँ तक कि केएल राहुल जो पहले इनिंग में शतकवीर थे, शतक लगाया था उन्होंने, लेकिन वो भी दूसरे इनिंग में नहीं चल पाए और बहुत ही कम रनों के स्कोर पे आउट हो गए। Team India को कुछ भी नहीं बचा सका, कुछ भी चीज़ काम नहीं आई, कोई भी स्ट्रेटजी, कोई भी रणनीति Team India के लिए काम नहीं आई और इंडिया को हार का सामना करना पड़ा। हार मिली तो मिली, लेकिन अब ICC ने भी जुर्माना लगा दिया। ऐसे में डबल डबल झटके लग चुके हैं Team India को। आपका इस पूरे मुद्दे पे क्या कुछ कहना है कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें जरूर बताएं और साथ साथ toofan sports को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।